आप मेरी बार ध्यान से सुनना ठीके और मैं आपको एक तरीका भी तरीका आपको याद रहेगा ठीके वट इस इन मतलब किसी भी चीज के अंदर ऑंदर बात्रूम के अंदर क्लास के अंदर बुक के अंदर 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 याने इन अंदर याने इन इन मतलब अंदर, ठीक है, फिर है on, on, इन मतलब अंदर, on, on मतलब, आप अपना एक हाथ लेफ्ट हैंड ऐसे करो, और उसके उपर, दूसरा हाथ रखा, on, on the table, on the chair, on the bench, on the bench, ठीक है, फिर और क्या एक्जाम्पल देशेते हो, on the fridge, इस तरह से on का क्या पतलब होता है, उपर, अंदर, अंदर याने in, अंदर, उपर, in, on, in, on, under, अंदर याने नीचे, अंदर, अंदर याने नीचे, टेबल के नीचे, under the table, under the chair, under the bed, where is your napkin, under the table, where is the ball, under the bed, तो क्या है, in, on, under, एक और आपको और भी आगे बहुत सारे words पढने मिलेंगे, लेकिंग these are the main words which we are going to study in senior कीजी, in, on, under, ठीक है, हम लोग take out your popcorn book, page number 14, 1, 4, 14 Write down date Write down date, यहाँ पे date लिखिए आप लोग यहाँ पे उपर date और नीचे CW Write down date and CW और आप उसको read करेंगे A pen, put your finger on the line मैं read कर रही हूँ, आप भी read करते जाहिए A pen is in the box In को underline करेंगे In In, in कहाँ है, यह है in I am in, in the box Box के अंदर है A pen is in the box कोई भी चीज जब किसी चीज के अंदर रखते है तो अंदर के लिए हम use करते हैं In तो इखिए बाजू में A book is in the bag In को आप underline करें In the bag, bag के अंदर है Book bag के अंदर है फिर an, ant N क्यों लिखा है यहाँ पे? Ant की spelling में A letter Vowel है, इसलिए आगे and लिखा And, and is on the jug On मतलब उपर जग के उपर है जग के अंदर नहीं है A crow is on the cow Cow के उपर बैठा है ना crow इसलिए on Underline करें On Next A cat is near the gate Gate के पास में है cat इसलिए near N-E-A-R Near ठीक है? Cat is gate के पास है Near A pen is near the book Near मतलब पास में Near मतलब पास में Near the book यह जो pen रखी हुई है यह book के पास है इसलिए near फिर A tub is under the tab Under Under याने नीचे नलके नीचे यह tub रखा हुआ इसलिए under A tub is under the tab A tub is under the tab Next है A ball is under Under मतलब नीचे Under the table ठीक है? Under मतलब नीचे यह भी side words कहलाते हैं These are also loaded side words In, On, Under In का मतलब अंदर On का मतलब उपर और Under का मतलब नीचे In, On, Under ठीक है? यह बाजुवाले पेज में भी हम लोग date और CW लिखेंगे और इसको मैं आपको help करूगी फिल करने में ठीक है? The fish is पानी के अंदर है फिश की पानी के उपर है? पानी के उपर है जब अंदर रहती है तब in होता है The fish is पानी के अंदर नहीं है पानी के उपर है लेकिन sentence क्या है? The fish is dash the tub in the tub ठीक है? तब के अंदर है तो हम वहाँ पे क्या लिखेंगे? In I am in The fish is in the tub Next है The man is near the wall दिवाल के अंडर नहीं लिख सकते दिवाल के उपर नहीं लिख सकते दिवाल के नीचे नहीं लिख सकते कहां है? पास में है पास में के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं? Near Near is not necessary उसको याद नहीं रखना है आपको हम लोग इस senior kg के क्लास में near जादा नहीं पढ़ाएंगे लेकिन फिर भी आपको concept clear रखना है ध्यान रखना है कि near मतलब क्या होता है? पास में नीचे मतलब पास में ठीके? तो man is near मैं बुक में भी आपको लिख रही हूँ आप ध्यान से लिखते चाहिए यहाँ बुक में near next है the bat is bet कहाँ पे है? उपर है? नहीं है अंदर है table के अंदर कैसे हो सकता है? कहाँ पे है? नीचे नीचे के लिए होता है under तो यहाँ लिखेंगे u n d e r मैं यहाँ भी लिखा हुआ है under u n d e r under ठीक है? next यह एक box दिख रहा है आपको इस box के उपर बुक रखिए ना? box के उपर बुक रखिए उपर के लिए होता है on the book is on the box o n on on की spelling? o n on the book is on the box नीचे the boy is a boy कहा है? कार के बाहर खड़ा है कार के नीचे है कार के उपर है नहीं कार के अंदर है अंदर अंदर के लिए in आप याद रखिए in on under ठीक है? बहुत इजी है the cap is the cap is on the chair the cap is on the chair chair के उपर रखिए इसलिए on ठीक है? इसलिए on the cap is on the chair ठीक? तो इस तरह से हम लोग और आगे reading करेंगे और आगे पढ़ाई करेंगे in the next class आप लोग को याद रखना है in on under ठीक है? हम लोग और भी discuss करेंगे और पढ़ेंगे तो आप लोग को याद हो जाएगे ठीक है? ओके बाई